नमस्कार दोस्तों भारत और न्यूजिलेंड के बीच टेस्ट चेंबियन्शिफ का फाइनल 18 जून से खेला जाना है और पूरी दुनिया के किर्कट प्रेमी टेस्ट चेंबियन्शिफ फाइनल का अंतियार कर रहे हैं ब्रेमी उपनी पसंदीदा टीम और खिलाडियों के आधार पर अपना फेर्वेट चुन रहे हैं भारती है क्रिकट प्रेमी जाहितार पर भारत को फाइनल जीतते देखना चाते हैं लेकिन अस्टेलिया के खिल पत्रकार सिर्फ भारत को इसलिए हारती वे देखना चाते हैं क्योंकि भारत की हार से हिंदू दुकी हो जाएगा यानि अस्टेलिया ही पत्रकार ने किर्कट की पीछ पर भी समप्रादाइक ता फैलानी शुरू कर दिये लेकिन हद यह है कि ट्विटर ने अस्टेलिया पत्रकार की इससम्प्रादाइक और गरणा फैलाने वाले ट्वीट पर कोई एक्षन नहीं लिया है अस्टेलिया के इस पत्रकार का बिका गाइदा ट्विटर ने उख रंप defin ар Schwism अस्टेलिया के इस पत्रकार का नाम CJ Wallman है और CJ Wallman ने भारत New Zealand Test Championship Final से पहले बहुत निंदनिये बियान दिया है CJ Wallman ने एक tweet में लिखा है कि मैं चाहता हूँ कि ICC Test Championship का Final Match New Zealand जीते ऐसा इसलिए क्योंकि मैं भारत के 50 करोड हिंदू को एक सेकंड के लिए भी खुश नहीं देख सकता हूँ हिंदू के खुश होने पर मैं ऐस सहज महसूस करता हूँ अस्टेलिया इक पत्रकार CJ Wallman के इस निंदनिये tweet के बाद उसकी जमकर आलोचना भी हो रही है पूर्व भारती तेज गेंदवाज वैंक्टेश परसाद ने उन्हें करारा जवाब दिया है वैंक्टेश परसाद ने लिखा है कि जीते कोई भी ठीक है लेकिन इस आदमी की सोच कितनी गटिया और तुच है हाकिकत यह है कि इस आदमी को एक प्लेटफॉर्म मिला हुआ है जहां यह लिख सकता है लेकिन इस आदमी की सोच कितनी गंदी है आपको बता दे कि अस्टेलिया इस पत्कार सीजे वल्मन काफी लंबे अरसे से भारत के खिलाफ अलग अलग अंतरास्टे अगवारों में प्रोपगंडा चलाते रहा है पर यह भारत के हिंदु मुसल्मानों मामलों को लेकर काफी जूट लिखता रहा है सीजे वल्मन अपने आपको इसलामोफोबिया एक्टिवस्ट बिताता है और यह कई बार हमारे प्रधार मंतरी नेन मोधी का ट्विटर अकाउंट सस्पेंड करने की मांग कर चुका है इसके साथ ही सीजे वल्मन कश्मीरी पंडितों पर हुए नरसहार को भी एक अलपनी काहनी मानता है हाला कि किरकट को लेकर कियेगा इसके ट्विट को लेकर भारती मुसल्मानों ने इसकी काफी आलोशना की है